नमस्कार दोस्तों, welcome direction study point, मैं हूं सौरभ शुक्ला। दोस्तों, काफ़ी दिनों से आप लोग भी परेशान थे कि जब से बिहार दरोगा का जो एग्जाम डेट था वो 29 नवंबर को जारी किया गया था और आपका bssc mains का जो है इंटर लेवल का जो भी एग्जाम डेट है वो 29 नवंबर ही जारी किया गया था। तो आप लोगों के मन में ये प्रश्न था कि 29 नवंबर को जो है कौन सी परीक्षा होगी, बिहार दरोगा की होगी या फिर bssc inter level mains की होगी। तो कुछ लोग ऐसा भी कह रहे थे कि दोनों में से कि ए, एक का डेट बढ़ सकता है, लेकिन दोस्तों अब हम आपको आज बड़ी अपडेट आ रही है कि जो आपका bssc inter level mains का डेट होगा वो अब नहीं बढ़ेगा, यानी कि ये परीक्षा आपका जो है निश्चित तौर पर 29 नवंबर को ही होगा। दोस्तों ये बात हम कैसे बता रहे हैं आपको, आइए देखते हैं। दोस्तों आज का जो आप देखेंगे प्रभात खबर पटना जो है, देखिए पेज नंबर पाँच पे, कौन से पेज नंबर पाँच पे दोस्तों ये स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है, आप पूरा पहले पढ़िएगा फिर देखिएगा कि यहाँ पर क्या जो है निकल कर आ रहा है। देखिए क्या लिखा हुआ है, दिसंबर में राजभाषा सहायक उर्दू, उर्दू अनुवादक की परीक्षा। ध्यान से वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा, आपका जो है बहुत बड़ा कंफ्यूजन दूर होने वाला है। दोस्तों आपको लगातार जो है अब तैयारी में लग जाना है। देखिए क्या लिखा हुआ है, राजभाषा सहायक उर्दू, उर्दू अनुवादक और सहायक उर्दू अनुवादक की परीक्षा दिसंबर में जो है संभावित है। तो उर्दू अनुवादक और सहायक उर्दू अनुवादक की जो परीक्षा है वो दिसंबर में संभावित है। बिहार कर्मचारी चयन आयोग के सूत्रों की माने तो मध्य दिसंबर तक यह जो है शुरू हो सकता है, यानी कि जो उर्दू अनुवादक की परीक्षा है मध्य दिसंबर तक जो है शुरू होने की संभावना यहाँ पर दिख रही है। इससे पहले 29 नवंबर को बीएसएससी प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा का जो है आयोजन करेगा। देखिए स्पष्ट रूप से यहाँ पर लिखा हुआ है कि 29 नवंबर को बीएसएससी प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त मुख्य परीक्षा का आयोजन करेगा। चूँकि चुनाव के बाद इस परीक्षा की तिथि जो है पहले से निर्धारित है, चुनाव के बाद देखिए इसका डेट जो है पहले से निर्धारित कर दिया गया था, लिहाजा इसके तिथि में परिवर्तन नहीं होगा। देखिए यहाँ पर ये बात क्लियर की जा रही है, क्योंकि जो आप लोग शंका कर रहे थे, कन्फ्यूजन ये आपके मन में था कि क्या इसका डेट आगे बढ़ेगा, तो देखिए यहाँ पर क्लियर लिखा गया है कि लिहाजा इसके तिथि में परिवर्तन नहीं होगा। तो आपको 29 जो नवंबर का डेट है इसको एकदम अंतिम डेट मानकर चलना है। और कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने तैयारी छोड़ दी होगी तो दोबारा तैयारी उन्हें जो है शुरू करनी पड़ेगी। देखिए क्या लिखा हुआ है, हालांकि साठ हज़ार से अधिक अभ्यर्थियों के परीक्षा में शामिल होने के कारण सोशल डिस्टेंसिंग के साथ इसका आयोजन एक बड़ी चुनौती है। परीक्षा केंद्रों की संख्या जो है इसके कारण सामान्य से दोगुनी होगी, यानी कि जो आपका bssc mains में है लगभग साठ हज़ार के लगभग जो परीक्षार्थी इसमें शामिल होने वाले हैं, इसलिए जो ये परीक्षा करवाना सरकार के लिए बड़ी चुनौती है और इसलिए जो है केंद्रों की संख्या जो है दोगुनी कर दी गई है। लेकिन राजभाषा सहायक और उर्दू अनुवादक और सहायक उर्दू अनुवादक तीनों परीक्षा में बैठने वाले अभ्यर्थियों की संख्या बहुत कम है। देखिए जो उर्दू अनुवादक और सहायक उर्दू अनुवादक इसमें छात्रों की संख्या काफ़ी कम है, लेकिन आपका bssc mains में साठ हज़ार जो है संख्या होने वाली है, इसलिए केंद्र को भी डबल कर दिया गया है और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी किया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से आपको बात क्लियर क्या हो रही है, देखिए आप यहाँ से स्पष्ट रूप से देखिए बात क्लियर हो रही है कि जो आपका एग्ज़ाम डेट है वो नहीं बढ़ेगा, यानी कि उनतीस नवंबर को परीक्षा होने वाली थी, उनतीस नवंबर 2020 को ही परीक्षा होगी। अब देखिए कुछ लोग के मन में सवाल ये आ रहा होगा तो क्या बिहार दरोगा का भी एग्जाम डेट उसी दिन होगा?
अब देखिए बिहार दरोगा उस दिन हो या ना हो, ये तो बात क्लियर है कि उस दिन अगर परीक्षा होगी तो BSSC mains की होगी। अगर किसी आगे, किसी को आगे पीछे होना होगा तो बिहार दरोगा का एग्ज़ाम जो है आगे पीछे हो सकता है, और ऐसा भी हो सकता है कि दोनों परीक्षा एक ही दिन हो जाए। लेकिन आपका bssc inter level mains का जो है एग्जाम डेट अब आगे नहीं बढ़ेगा, उनतीस जो आपका नवंबर रहेगा आपके फाइनल डेट है। तो दोस्तों इतने दिन में करना क्या है, अभी भी आपके पास लगभग पचपन से साठ दिन का समय बचता है। पचपन से साठ दिन में देखिए अब आपके पास मौका है कि आप अपना प्रैक्टिस छोड़े ना, रिवीजन छोड़े ना। कुछ लोग ऐसे होंगे जो लगातार प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहे होंगे तो उनको मौका मिलेगा कि थोड़ा सा अब वो सब्जेक्टिव पढ़ सकते हैं, यानी कि आप थोड़ा विस्तार से कुछ चीज़ें जो टॉपिक आपके नहीं हुए हैं आप उनको पढ़िए। और दोस्तों काफ़ी दिन से आप लोग भी कमेंट कर रहे हैं कि वीडियो दिया जाए प्रैक्टिस सेट वाला। दोस्तों हम किसी कारणवश नहीं दे पा रहे थे, लेकिन हम प्रयास करेंगे कि जो है आपको प्रैक्टिस सेट दिया जाए ताकि आपका एग्जाम जो है सिलेक्शन सुनिश्चित हो पाए। दोस्तों एक बार फिर से हमारा यही कहना है कि आप जो है अपनी तैयारी को छोड़िएगा मत, आपका जो एग्ज़ाम है वो उनतीस नवंबर को होने की, उनतीस नवंबर को होगा ही, तो इसमें आपको कोई भी परेशानी नहीं होनी चाहिए। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही इन्फॉर्मेशन था। वीडियो पसंद आया तो दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर करिएगा कि ये सूचना सब सभी लोगों तक पहुँचनी बहुत ही आवश्यक है। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।